नमस्कार, आप देख रहे हैं NEWS PR और मैं हूं प्रीति। लालू यादव के बड़े लाल और विधायक tej pratap yadav पर जानलेवा हमला किया गया है। जी हां, हमले की कोशिश उनके ही आवास पर की गई है, लेकिन गनीमत यह रही कि tej pratap yadav अपने आवास पर उस वक्त मौजूद नहीं थे। दरअसल आपको बता दें कि यह घटना रविवार शाम साढ़े छह की बताई जा रही है, जहां पर tej pratap yadav के आवास 2 एएम स्टैंड रोड पर उनके ही आवास में 10 युवक जा घुसे, हल्ला हंगामा करना शुरू कर दिया और पथराव भी जमकर किया गया। हालांकि tej pratap yadav उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे। बताया जा रहा है कि tej pratap yadav किसी जिम की ओपनिंग के लिए गए हुए थे। उनकी गैर मौजूदगी में वहां पर 10 की संख्या में युवक घुसे और tej pratap yadav के करीबी सृजन स्वराज को जान से मार देने की धमकी भी दी। सृजन स्वराज वहां किसी काम से tej pratap yadav से मिलने गए हुए थे। सृजन स्वराज छात्र राजद के प्रदेश उपाध्यक्ष भी रह चुके हैं। सृजन स्वराज छात्र राजद के प्रदेश अध्यक्ष भी रह चुके हैं और अभी वो राजद में उपाध्यक्ष के पद पर है, लेकिन वो tej pratap yadav के आवास पर गए थे किसी काम से, लेकिन tej pratap yadav के आवास पर पहुंचते ही उनके ऊपर जानलेवा हमला करने की कोशिश की। करीब 10 की संख्या में युवक आए, जिनमें से नेतृत्व गौरव यादव नाम के एक युवक कर रहे थे। बताया जा रहा है कि सभी युवकों ने शराब पी रखी थी और शराब के नशे में ही वो आवास पर घुसे और tej pratap yadav के करीबी सृजन स्वराज को जान से मार देने तक की धमकी दी है, जिसके बाद अब सृजन स्वराज ने सचिवालय थाने में लिखित आवेदन दिया है। इस आवेदन को आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, जिसमें लिखा गया है कि करीब साढ़े छह बजे जब वो tej pratap yadav के आवास पर गए तो tej pratap yadav वहां मौजूद नहीं थे, लेकिन सृजन स्वराज पर 10 की संख्या में युवक आए और जानलेवा हमला करने की कोशिश की। काफी देर तक हल्ला हंगामा चलता रहा, पथराव भी हुआ। उसके बाद आखिरकार वो युवक वहां से लौट गए। हालांकि सृजन स्वराज ने सचिवालय थाने में एक लिखित आवेदन दे दिया है और उन्होंने पुलिस से सुरक्षा की मांग की है। उन्होंने बताया है कि उनकी जान को खतरा है, इसलिए उन्हें पुलिस की सुरक्षा दी जाए। आपको बता दें कि tej pratap yadav उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे जब ये पूरी घटनाक्रम चल रही थी। tej pratap yadav उस वक्त कहीं और थे, लेकिन tej pratap yadav का असली प्लान रांची जाने का था। दरअसल लालू प्रसाद यादव पटना आए थे। पटना आने के बाद उनका डोरंडा कोषागार मामले में सुनवाई होना है रांची में। लालू प्रसाद यादव वहां के लिए निकल गए। प्लान था कि tej pratap yadav भी उनके साथ रांची जाएंगे, लेकिन ऐन मौके पर यह प्लान बिगड़ गया। ऐन मौके पर यह प्लान चेंज करना पड़ा और tej pratap yadav पटना में ही रुक गए।
पटना में रुके तो रुके, लेकिन tej pratap yadav उस वक्त वहां मौजूद नहीं थे जहां पर ये हमला हुआ है, जहां पर सृजन स्वराज को जान से मार देने की धमकी दी है। अब ऐसे में सवाल उठने लगे हैं पुलिस पर, सुरक्षा कर्मियों पर। आखिर जब लालू प्रसाद यादव, जो कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री है, उनके बेटे और हसनपुर से विधायक tej pratap yadav की जान ही अब सुरक्षित नहीं है, तो ऐसे में बिहार के आम जनता की जान कैसे सुरक्षित हो सकी है, हो सकती है? पुलिस पर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं और उनके सुरक्षा कर्मियों पर भी कई सवाल खड़े हो रहे हैं। हालांकि इस मामले में अभी तक tej pratap yadav की तरफ से कोई बयान नहीं आया है। ऐसे में राजनीतिक गलियारों में इसकी कितनी चर्चा होती है वो देखना खास हो जाएगा। इस खबर में इतना ही। आप बन रहे NEWS PR के साथ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, साथ ही इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें। धन्यवाद।